आज हम जानेंगे दुनिया के दो पारदर्शी मचलियों के बारे में सल्पा मैग्योर मचली एक पारदर्शी मचली है जिन्हें पानी में ढूनना मुश्किल होता है आप उसके अंदर केवल उसका खाया हुआ चीज ही देख सकते हैं वे एक दूसरे की तरफ बना कर विशाल जुंड बनाते हैं यह मचली पारदर्शी होने के कारण अपने शिकारियों को धोखा देती है और यह इनसानों के लिए हानिकारक नहीं है इसलिए चीन के लोग इसे जिन्दा ही खा लेते हैं बॉक्स जेली फिश एक पारदर्शी मचली होने के बावजूद एक जहरीली मचली है जिसको पानी में पहचाना मुश्किल होता है वह अपनी टेंटिकल्स से शिकार करता है और अपनी टेंटिकल्स के काटों से शरीर में ज़र छोड़ता है अगर तुरंत चिकितसा नहीं हुई तो पैरलाइज होने की ज्यादा संभावना रहती है क्योंकि इसके अंदर क्निडो साइट विनब जेली फिश के अंदर होता है जो बहुत खतरनाक होता है और ऐसी अद्भुत जानकारी के लिए हमारे चैनल को सबस्क्राइब करें